जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ अपने घर में माता काली को बुलाने के लिए बस एक बार ये पांच चीज़ चढ़ाएं, शनिवार को माता दो मिनट में आपके घर में आएगी। जी हाँ भक्तों, जितने भी मेरे काली माता के भक्त हैं और जो माता काली को अपने घर में बुलाना चाहते हैं, उन सभी भक्तों को आज मैं माता काली का एक ऐसा कार्य बताने जा रही हूँ जो आज तक उनको किसी ने जल्दी से नहीं बताया होगा। यहाँ पे आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिर्फ पांच चीज़ों का इस्तेमाल करना है। जो जो मैं पांच चीज़ें आपको बताने जा रही हूँ, ये चीज़ें ऑलरेडी आप अपने घर में करते भी होंगे इसका इस्तेमाल, और इन्हीं चीज़ों का आपको इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो बढ़िया है, अगर नहीं भी हैं तो आप इन चीज़ों को दुकान से लेकर आ सकते हैं और इसका इस्तेमाल करके माता काली को अपने घर में बुला सकते हैं। जब माता आपके घर में आएगी तो आपको कैसे पता चलेगा, सब कुछ मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से ही बताऊंगी, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को देखना है लास्ट तक। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तो आपकी समझ में पूरी तरीके से आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो जी भक्तों, आप लोगों को क्या करना है, कुछ नहीं करना, पांच चीज़ों का इस्तेमाल करना है, वो भी शनिवार के दिन। तो जैसे कि आप सभी को पता है, अपने घर में जब हम माता काली की पूजा पाठ करते हैं, ठीक है, तो पूजा पाठ करते समय हमें क्या दिखता है, माता की मूर्ति दिखती है, माता की फ़ोटो दिखती है, माता के मंदिर दिखते हैं, ये सब चीज़ें हमें सपने में दिखती रहती है। और ये हर किसी को नहीं दिखती, जिसके पास माता की शक्ति होती है ये चीज़ें भी उसी को ही दिखती है। आप इस बात को मानो या मत मानो, ठीक है। कहने को माता के करोड़ों भक्त हैं, लेकिन करोड़ों भक्तों में से जिन भक्तों से माता प्रसन्न होंगी, जिनको माता अपने दर्शन देती हैं, तो वही उसी व्यक्ति से माता खुश रहती है। तो जी आप लोगों को पांच चीज़ें ले लेनी है जो मैं बता रही हूँ, इसे ध्यान से सुन लें, बिल्कुल बारीकी से समझें, ठीक है। पहली चीज़ में आपको लेने हैं एक नींबू, दूसरी चीज़ में आपको लेना है एक जायफल, तीसरी चीज़ में आपको लेने हैं काले तिल, और आपको चौथी चीज़ में लेनी है पीली सरसों, पांचवी चीज़ में आपको लेना है एक नारियल, और आपको लेना है एक छोटा सा शराब का पौवा, ठीक है। तो जी जैसे सामने स्क्रीन पे आपको खप्पर दिख रहा है मिट्टी का, जिसमें कि पीली सरसों है, ठीक है, यही आपको खप्पर भी लेना है, क्योंकि खप्पर में ही माता का सबसे बड़ा भोग देना पड़ेगा। अब जैसे कि आप लोगों ने खप्पर ले लिया तो खप्पर में सबसे पहले नारियल रखना है, ठीक है, जो आपने नारियल लिया है वह आपको खप्पर में रखना है और नारियल को कलावे से बाँध कर ही रखें, चाहे तीन बार बांधें चाहे पाँच बार बांधें, लेकिन कलावे से बांधना है। फिर आपको इस कार्य को करना है। अब जैसे ही मान लीजिए आपने खप्पर में ये चीज़ आपको रख देनी है, अब खप्पर में जैसे ही आप ये रख देते हैं उसके बाद आपको तीन चुटकी काले तिल लेने हैं जो कि आप लोगों को खप्पर में डालने हैं पीली सरसों के साथ ही, ठीक है। दोनों चीज़ तीन तीन चुटकी आप खप्पर में डाल दें और एक कपूर लें, वो भी आपको खप्पर में डालना है और जो नींबू लिया है वो भी काट के आपको खप्पर में ही डालना है। लेकिन कैसे, ये सब चीज़ें जब आप ले लोगे सबसे पहले आपको खप्पर में जलाने हैं चार कपूर। तो जी आपको पहले कपूर जलाने हैं खप्पर के अंदर, ठीक है। कपूर जला के फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें आपको माता को चढ़ानी है। बीच में आपको रखना है नारियल, जो आपने नारियल लिया है, बाकी चुटकी भर काले तिल, चुटकी भर पीली सरसों और जो शराब का पौवा लिया है वो आपको सारा ही उस पर डाल देना है। समझ रहे हैं आप, मतलब थोड़ा सा भी बचाना नहीं है, सारी ही शराब आपको उसमें डाल देनी है। अब जैसे ही मान लीजिए आपने कपूर को जला दिया, ठीक है, कपूर जलाते ही बीच में आपको नारियल रख देना है, बाकी सारी चीज़ें डाल देनी है। नींबू को चक्कू से काट के डालना है, जायफल की भेंट आपको खप्पर में देनी है और शराब जो आपने ली है वो आप लोगों को पूरी की पूरी वहीं चढ़ा देनी है। और शराब आपको कौन सी लेनी है, देसी का पौवा, जिसे देसी का पौवा कहा जाता है, वो मात्र पचास से साठ रुपये के बीच में आपका आएगा। आपको उसी का इस्तेमाल करना है और आपको खप्पर में सारी चीज़ें डाल के माता को भोग लगाना है शनिवार के दिन, ठीक है। तो आपकी समझ में आ रहा है पूरी तरीके से, अगर नहीं भी आ रहा है तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर करूँगी। तो जी अब आपने ये सारी चीज़ें मान लो माता को चढ़ा दी, फिर उसके बाद क्या करना है, जैसे ही आपकी ये जोत जो है, जो अग्यारी आपने खप्पर में बनाई है, जैसे ही ये कम होती है तो आप लोगों को तुरंत वहीं पे आप लोगों को ध्यान करके माता का आपको बोलना है, माता काली मैया परमेश्वरी ये भोग स्वीकार कीजिए और मेरे पास आइए, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, मैं आपसे अपना कोई कार्य कराना चाहता हूँ। जो भी आप करना चाहते हैं वही आप माता को बताएंगे। अब जैसे कि जी आप लोगों ने ये सब चीज़ें माता को चढ़ा दी हैं, ठीक है, उसको चढ़ाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, जैसे ही आपकी अग्यारी जो है ठंडी हो गई, तुरंत आप लोगों को इस अग्यारी को सीधा पीपल के पेड़ पे लेकर जाना है। पीपल के पेड़ पे जाके आपको इसे वहाँ चढ़ा देना है। समझ रहे हैं आप? तो पीपल के पेड़ पे आप लोगों को चढ़ाना नहीं, मतलब खप्पर समेत आपको वहीं पे इसे रख के आ जाना है। तो ये जो मैंने आपको कार्य बताया है ये आप लोगों को गुप्त तरीके से करना है। यदि आप इसे गुप्त तरीके से करेंगे तो ही आप लोगों को इसका फ़ायदा मिलेगा, वरना इसका फ़ायदा कुछ नहीं मिलने वाला। जैसे कि मान लीजिए नवरात्रे आ रहे हैं तो नवरात्रे में भी आप इस कार्य को कर सकते हैं, लेकिन नवरात्रों में ना करें तो अच्छा है, क्योंकि नवरात्रों से पहले कर लें तो अच्छा है, या नवरात्रों के बाद करें तो भी अच्छा है। क्योंकि नवरात्रों में क्या होता है, अपने हाथों से कभी भी माता काली को शराब अग्यारी पर नहीं चढ़ानी चाहिए।
अगर आप अलग से शराब रखते हो जैसे मंदिर में कहीं भी, तो बात अलग होती है। बाकी अपने खुद के हाथ से नहीं चढ़ानी चाहिए, क्योंकि उस समय पे हमारे व्रत होते हैं, माता के व्रत रखते हैं, तो हम उस समय पवित्रता में होते हैं और माता की शरण में होते हैं और हम शराब माता को नहीं चढ़ा सकते। तो इस बात का ध्यान रखें, आप इसको नवरात्रों में ना करें क्योंकि इसमें शराब भी है। नवरात्रों से पहले कर सकते हैं या फिर नवरात्रों के बाद भी आप इसे कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा कार्य थे जो मैंने आपको बता दिया है। दो मिनट में अगर आपके पास माता काली ना आए तो भाई जो आपको मुझे कहना हो वो कह देना, लेकिन इतनी मैं आपको गारंटी दे देती हूँ, मुझे माता पे पूरा विश्वास है। जब आप इस कार्य को करेंगे तो माता आपके एक बुलाने से दो मिनट में ही हाजिर आपके सामने हो जाएंगी। तो चलिए भक्तों, जो जो मैंने आपको बताया है वो आपकी समझ में पूरी तरीके से आ गया होगा। अगर नहीं भी आया है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर करूँगी। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माँ काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। खुश रहे आप और आप लोगों का परिवार। जय माता की।